इसे बिलासपुर छत्तीसगढ़ से आचार्य दर्शन ने पूछा है। सनातन धर्म अपने आप में जब इतना पूर्ण था तो किस प्रकार और किस कारण से इसका ह्रास हुआ? कैसे इसे पुनः स्थापित कर सकते हैं? पहले आओ जानते हैं सनातन धर्म क्या है। सनातन धर्म का अर्थ है आदि धर्म, जिसके लिए नानक देव जी कहते हैं आद सच, जुगादि सच, है भी सच, नानक होसी भी सच। ये आदिकाल से जो शाश्वत तत्व है वो है सनातन धर्म। शाश्वत ये जो धर्म है सनातन धर्म, ये शाश्वत सत्य पर आधारित है, ये परम सत्य पर आधारित है। इसे, इसको वैदिक धर्म भी कहा जाता है, क्योंकि सनातन धर्म को पहली बार वेदों ने प्रतिष्ठित किया है, इसलिए इसका नाम वैदिक धर्म भी है। जैसे बाकी धर्मों का कोई न कोई प्रवर्तक है, जैसे इस्लाम के प्रवर्तक हजरत मोहम्मद साहब कह, कहे जाते हैं, यहूदी धर्म के प्रवर्तक मोजेस कहे जाते हैं, ईसाई धर्म के प्रवर्तक जीसस कहे जाते हैं। तो सनातन धर्म में कोई इसका प्रवर्तक नहीं है। और जैसे बाकी धर्म में कोई एक किताब है, केवल एक किताब है, लेकिन सनातन धर्म में कोई एक किताब नहीं है, क्योंकि ये सनातन धर्म है, न कोई इसका प्रवर्तक है, न इसकी कोई एक खास किताब है। ये स्वविकसित धर्म है और जो हजारों ऋषियों के ज्ञान, मनन और चिंतन द्वारा विकसित हुआ है और आज भी विकसित हो रहा है। यह विश्व का प्राचीनतम धर्म है। कोई ये नहीं कह सकता कि कब इसकी शुरुआत हुई, जबकि बाकी सभी धर्मों के बारे में कहा जा सकता है कि ये किस समय आरंभ हुआ, किसके द्वारा आरंभ हुआ, कौन सी किताब है, तो ये बातें कही जा सकती है, लेकिन सनातन धर्म के बारे में ये बातें नहीं कही जा सकती। कालांतर में पूरे हिंद में व्यापक होने के कारण इसे हिंदू धर्म कहा जाने लगा। वस्तुतः हिंदू, जैन, बौद्ध और सिख सनातन धर्म के चार मुख्य स्तंभ हैं। चार मुख्य स्तंभ है। सनातन धर्म का मूल तत्व ओंकार है। इसलिए तुम देखोगे कि चाहे वो बौद्ध धर्म हो कि जैन धर्म हो कि सिख धर्म हो कि हिंदू धर्म हो, चारों में ओंकार की प्रधानता है और ओम इसका प्रतीक है। खास तौर से ओम लिखा जाता है, जिस पर ऊ लिख करके देखोगे कि ऊपर चांद और तारा होता है, एक खास प्रतीक है वो इसका प्रतीक है और इसी ओम से सनातन धर्म जाना जाता है।
सनातन धर्म के कोई एक ग्रंथ नहीं है, लेकिन कह सकते हो कुछ मुख्य ग्रंथ है जिनकी चर्चा की जा सकती है। तो सनातन धर्म के जो मुख्य ग्रंथ हैं वो चार वेद है, 108 उपनिषद है, रामायण है, महाभारत है, गीता है और अनेक संतों की वाणी है, अनेक संतों की वाणी है, सिद्धों की वाणी है, नाथों की वाणी है, संत मत के संतों की वाणी है, कबीर, दादू, दरिया, रैदास, कुंभनाथ, ला, कुंभनाथ, लालनाथ, भीखा, सहजो, दया, मीरा, अनेक अनेक संत हैं जिनकी वाणी है। ये सब सनातन धर्म की ही का प्रतिनिधित्व करते हैं और ये सारे ग्रंथ, चाहे संतों की वाणी हो कि वेद हो कि उपनिषद हो, गीता, महाभारत, रामायण हो, ये सब सनातन धर्म के मुख्य ग्रंथ है। वैसे हजारों ग्रंथ हैं, मैंने केवल मुख्य ग्रंथों की यहाँ पर चर्चा की। और सनातन धर्म में कई संप्रदाय हैं और सब संप्रदायों के भी अलग-अलग ग्रंथ हैं, अलग-अलग ग्रंथ है। इतनी विविधता है इसमें, इतनी व्यापकता है इसमें कि और इसी तरह सनातन धर्म के जो पूजा स्थलों को मंदिर कहा जाता है, जैसे इस्लाम के पूजा स्थलों को मस्जिद कहते हैं, जैसे ईसाई धर्म के पूजा स्थलों को गिरजा घर कहते हैं, उसी तरह सनातन धर्म के जो पूजा स्थल है वे मंदिर कहलाते हैं, जिसमें देवताओं और उनके अवतारों की मूर्तियां स्थापित होती हैं, जिनकी पूजा आरती की जाती है। लेकिन कई ऐसे संप्रदाय हैं जो देव संस्कृति को नहीं मानते, निर्गुण संस्कृति को मानते हैं, तो उनके अपने अपने रिवाज हैं अपने, लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ता। सनातन धर्म में इतनी व्यापकता है, इतनी उदारता है कि कोई भी अपने मत के अनुसार चले, लेकिन वो सनातनी ही रहता है। तो न किसी प्रकार की कट्टरता है, ना किसी प्रकार की संकीर्णता है, इतना व्यापक है सनातन धर्म। अब आप सवाल पूछते हैं कि सनातन धर्म जब इतना व्यापक था, इतना शाश्वत था, इतना श्रेष्ठ था, तो फिर सनातन धर्म का ह्रास का कारण क्या है? तो सनातन धर्म के ह्रास के पांच मुख्य कारणों पर हम चर्चा करेंगे। जो पहला कारण था वो था वर्ण और जाति व्यवस्था। ये हमारे यहाँ जो चार वर्ण शुरू के लिए ठीक था, जब हुआ था क्यों कि तब ये पेशे के अनुसार, प्रोफेशन के अनुसार हुआ था, जाति के अनुसार ये जो जाति व्यवस्था निर्मित हुई थी, पेशे के अनुसार, जैसे कोई पढ़ाई लिखाई करता था तो ब्राह्मण कहलाया, कोई रक्षा करता था, युद्ध करता था तो क्षत्रिय कहलाया, कोई वाणिज्य करता था तो वैश्य कहलाया, और फिर जो दूसरे काम करता था उसको शूद्र कहा गया। तो ये उस समय के लिए ठीक था, लेकिन कालांतर में इसे ये इसे ऊंच नीच का भाव विकसित हुआ, बल्कि छुआछूत का भाव भी विकसित हुआ, और ये भी सन, ये सनातन धर्म के ह्रास का एक मुख्य कारण था।
जो दूसरा सनातन धर्म के ह्रास का कारण रहा कि ये समाज में बलि प्रथा प्रचलित हो गई और बलि प्रथा को कभी भी धर्म से जोड़ा नहीं जा सकता और कोई धर्म बलि प्रथा को आ, को का संरक्षण नहीं कर सकती। तो निश्चित रूप से ये बलि प्रथा एक अंधविश्वास था, खास करके काली का जहाँ जहाँ मंदिर हुए वहाँ वहाँ ये बलि प्रथा प्रचलित हुई और बलि प्रथा से सनातन धर्म डिस्क्रेडिट हुआ और बलि प्रथा भी ह्रास का कारण है। जो तीसरा कारण है कि कहीं न कहीं जो हमने नश्वर कह दिया संसार को, तो एक स्वार्थपरक संस्कृति पैदा हो गई, एक कंसिडरेट कल्चर नहीं पैदा हुआ। जैसे ईसाई धर्म है, एक कंसिडरेट कल्चर है, ये हम दूसरे का ख्याल बहुत करते हैं, सेवा भाव बहुत है, लेकिन जो सनातन धर्म है वह जो खास करके जिसको हम हिंदू धर्म कहते हैं, तो वहाँ एक तरह से सब अपने लिए जीने लगे, एक परमार्थ वाली संस्कृति पैदा नहीं हुई, जबकि धर्म के साथ परमार्थ जुड़ा है। सभी संत कहते हैं कि परोपकार धर्म का अंग है, धर्म मंगल भाव होना चाहिए, सबके प्रति मंगल भाव होना चाहिए। धर्म है तरवर सरवर संत जन और बरसता में परमार्थ के कारण है साधु धरिया देह। तो परमार्थ जो है एक धर्म का अंग होना चाहिए, लेकिन चूँकि जगत को हमने नश्वर कह दिया तो हम अपने लिए जीने लगे और हम स्वार्थी हो गए। और ये स्वार्थपरक जो संस्कृति है आ, ये भी हमारे सनातन धर्म के ह्रास का कारण बन गई। जो चौथा कारण है कि शक्तिशाली जो इस्लामिक देश थे, जो शक्तिशाली ईसाई संस्कृति थी, तो इनके द्वारा राज सत्ता पर लंबे अवधि तक कब्जा रहा और बड़े पैमाने पर धर्मांतरण को बढ़ावा हुआ, क्योंकि शक्ति इनके पास थी। पहले इस्लामिक देश आए, इस्लामिक लुटेरे आए और उन्होंने मार काट मचाया और इस तरह से सत्ता पर बेकाबिज हो गए। और एक बार जब सत्ता पर आ गए तो उनके माध्यम से खूब धर्मांतरण हुआ और इसके कारण भी ये जो सनातन धर्म है इसका ह्रास हुआ। और जो पांचवा कारण था कि गरीबी और जातिगत भेद के कारण भी धर्मांतरण बहुत हुआ, क्योंकि जो गरीबी थी तो कुछ धर्म आए, उन्होंने लोभ दिया, पैसा दिया, रोटी दिया, तो इसके कारण भी लोग धर्मांतरित हुए। और जातिगत भेदभाव के कारण जो नीचे जो जातियां थी, नीचे तल की जातियाँ थी, उन्होंने देखा कि इतना हमारे साथ भेदभाव हो रहा है तो वे भी धर्मांतरण की ओर आकर्षित हो गए। तो ये जो पांच मुख्य कारण है, पहली पहला कारण जाति व्यवस्था, दूसरा बलि प्रथा, तीसरा स्वार्थपरक संस्कृति, चौथा जो शक्तिशाली ईसाई और इस्लामिक देशों द्वारा राजसत्ता पर जो लंबी अवधि तक कब्जा रहा, तो इस कारण भी बड़े पैमाने पर धर्मांतरण हुआ, जिससे सनातन धर्म का ह्रास हुआ। अब आपने पूछा है कि कैसे इसे पुनः स्थापित किया जा सकता है, तो इसके लिए भी पांच मुख्य उपायों पर हम चर्चा करना चाहेंगे। जो पहला उपाय है कि एक शक्तिशाली और समृद्ध हिंदू राष्ट्र की स्थापना करनी होगी। जब तक हमारे पास शक्ति नहीं है, जब तक हमारे पास समृद्धि नहीं है, तब तक हम सनातन धर्म को प्रतिष्ठित नहीं कर सकते, न केवल अपने देश में बल्कि पूरे विश्व में भी। ये क्योंकि सभी लोग आकर्षित करते हैं, जिसके पास शक्ति है, जिसके पास वैभव है, उसी की ओर लोग आकर्षित होते हैं। तो पहला उपाय है कि एक हिंदू राष्ट्र की स्थापना हमें करनी पड़ेगी भारत में, जो शक्तिशाली हो और समृद्धि हो, समृद्ध हो। दूसरा जो उपाय है कि हमें जाति मुक्त समाज का की स्थापना करनी होगी। जाति मुक्त समाज की स्थापना बहुत ज़रूरी है। जब जाति थी, जब जाति निर्मित हो हुई थी, उस समय प्रासंगिक था, उस समय पेशे के अनुसार जाति थी। अब तो पेशे और जाति का कोई संबंध नहीं है, कोई अंतर संबंध नहीं है। हर जाति का व्यक्ति हर पेशे में जा आ सकता है। तो बीच में ये शुरुआत हुई थी, मैंने देखा था कि 50 के दशक में, 60 के दशक में बहुत सारे लोग अपनी जाति के जो उपनाम थे वे ड्रॉप करने लगे थे। लेकिन दुर्भाग्य से इस देश में फिर से मंडल कमीशन आया, फिर से जातिगत आरक्षण हुआ और जो जाति मृत पाए प्राय हो रही थी वो फिर से जिंदा हो गई। हमें फिर से कुछ करना होगा ताकि ये जाति मुक्त समाज आ, की स्थापना हो, क्योंकि जब तक ये जाति मुक्त समाज पैदा नहीं होगा हम सनातन धर्म को फिर से प्रतिष्ठित नहीं कर पाएंगे। जो तीसरा उपाय है कि एक सामुदायिक एकता हमें स्थापित करनी होगी। सभी धर्मों में हमने देखा है कि लोग एक कम्युनिटी लिविंग होती है सब जगह, लेकिन हमारे यहाँ कम्युनिटी लिविंग का सख्त अभाव है। न तो गाँव में कोई कम्युनिटी लिविंग है, न शहर में कम्युनिटी लिविंग है। तुम देखोगे कि ईसाई धर्म में देखोगे कि हमेशा वो संडे के संडे चर्च में जाएंगे या आपस में गांव पूरा मिल करके कम्युनिटी लिविंग करता है, गांव पूरा मिल करके आपस में मिलता है, सलाह करके सार्वजनिक रूप से सब लोग मिलजुल करके कुछ काम करते हैं, कुछ निर्माण करते हैं। तो सामुदायिक कम्युनिटी लिविंग या कम्युनिटी यूनिटी, इसके लिए हमको करना पड़ेगा कि सनातन धर्म में भी हम कम्युनिटी लिविंग की स्थापना करें, सामुदायिक जीवन जो है इसको बढ़ावा दें, तो ताकि ये जो स्वार्थपरक संस्कृति विकसित हो गई है इसको हम ड्रॉप कर सके। जो चौथा उपाय है सांस्कृतिक एकता। ये जो हमारी संस्कृति है इसमें जो विविधता तो ठीक है, लेकिन भिन्नता या एक दूसरे के प्रति बैर भाव रखना ये अनुचित है। और हमको एक सांस्कृतिक एकता, क्योंकि वस्तुतः सनातन धर्म के जो चारों स्तंभ हैं, चाहे बौद्ध धर्म है, जैन धर्म है, सिख धर्म है, हिंदू धर्म है, ये एक ही संस्कृति है। बल्कि सिख धर्म का निर्माण ही हुआ था हिंदू धर्म की रक्षा के लिए। गुरु तेग बहादुर जी ने हिंदू धर्म की रक्षा के लिए अपना बलिदान किया, गुरु गोविंद सिंह जी ने हिंदू धर्म की रक्षा के लिए तलवार उठाया। तो इसी तरह से बौद्ध धर्म क्या है? तो सनातन धर्म है। गौतम बुद्ध स्वयं कहते हैं एष धम्मो सनातनो, मैं सनातन धर्म की बात करता हूँ। तो सांस्कृतिक जो एकता है आपस में इन चारों स्तंभों के बीच, इस एकता को स्थापित करना है। और जो पांचवा उपाय है और बहुत महत्वपूर्ण उपाय है, वो है आध्यात्मिक केंद्रों का विकास। क्योंकि वास्तव में जो हमारा सनातन धर्म है उसका मूल तत्व अध्यात्म है, उसका मूल तत्व साधना है। तो इसको जो है हमको जगह जगह आध्यात्मिक केंद्र विकसित होंगे करने होंगे, ध्यान केंद्र विकसित होंगे, ताकि जो इसका मूल तत्व है ओंकार है, ध्यान है, तो इससे जोड़ना होगा। तो फिर क्या होगा कि इससे एक वैज्ञानिक धर्म का निर्माण होगा, एक वैज्ञानिक धर्म के रूप में सनातन धर्म विकसित होगा। और आज के युग में जो विज्ञान सम्मत है वही धर्म टिकेगा, जो विज्ञान सम्मत नहीं है वो धर्म टिक नहीं सकता। अगर हम चाहते हैं कि सनातन धर्म शिखर पर जाए, सनातन धर्म फिर से पुराने गौरव को प्राप्त करे, तो हमको इसको वैज्ञानिक धर्म के रूप में विकसित करना होगा। आत्मा का अनुभव, परमात्मा का अनुभव एक वैज्ञानिक ढंग से कराना होगा, जैसे Oshodhara में कराते हैं। ध्यान की का, समाधि का अनुभव, ओंकार का अनुभव, सिमरन का अनुभव, ये एक्सपीरियंशियल रिलीजन के रूप में हमें विकसित करना होगा। और एक बार वैज्ञानिक के धर्म के रूप में अगर इसका विकास हम कर पाए तो निश्चित रूप से कि हम सनातन धर्म को पुनः न केवल भारत में बल्कि पूरे विश्व में स्थापित कर सकते हैं। नॉलेज।